प्यारे बच्चों, Hindi Madhyam की Pathshala यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा दसवीं के गणित के ncert के exemplar बुक के अध्याय पाँच समांतर श्रेणियाँ यानी कि एपी की प्रश्नावली पाँच दशमलव एक जो कि mcq है, multiple choice question है यानी कि objective type question है, के प्रश्न पाँच को हल करेंगे। हमारे सामने mcq का प्रश्न पाँच है, objective type question है, ये multiple choice question है। प्रश्न पाँच में हमसे कहा गया है उस एपी का, उस समांतर श्रेणी का जिसका प्रथम पद माइनस दो है और सर्वांतर भी माइनस दो है, के प्रथम चार पद हैं। हमसे पूछा है, हमें बताया गया है कि एक एपी है, एक समांतर श्रेणी है जिसका प्रथम पद माइनस दो है और सर्वांतर डी जो है वो माइनस दो है, तो उस एपी के प्रथम चार पद क्या होंगे। विकल्प ए है माइनस दो कॉमा शून्य कॉमा दो कॉमा चार, विकल्प बी है माइनस दो चार माइनस आठ सोलह, विकल्प सी है माइनस दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ, विकल्प डी है माइनस दो माइनस चार माइनस आठ माइनस सोलह। हमें बताना है इन चारों में से कौन सा विकल्प सही है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है बच्चों ये, और इस तरह के बहुत से प्रश्न पूछे भी जाते हैं। तो यहाँ पर हमें दे रखा है प्रथम पद क्या है माइनस दो, तो ए वन बराबर ए बराबर माइनस दो दे रखा है, और सर्वांतर दे रखा है माइनस दो, तो डी बराबर माइनस दो दे रखा है। हमसे पूछा है प्रथम चार पद क्या होंगे, तो पहला पद तो है ही माइनस दो दे ही रखा है, और सभी विकल्पों में भी पहला पद माइनस दो है। अब दूसरा पद निकाल लेते हैं ए टू, तो दूसरा पद क्या होगा, पहला पद प्लस सर्वांतर यानी कि ए वन प्लस डी, तो ए टू होगा ए वन प्लस डी। अब ए वन है माइनस दो तो माइनस दो लिख दिया, प्लस का चिन्ह है तो प्लस लगा दिया, डी है माइनस दो है तो माइनस दो लिख दिया। अब ए टू कितना हो जाएगा हमारा माइनस दो तो माइनस दो हो गया, ये प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, तो ये माइनस दो, माइनस दो माइनस दो कितना होगा माइनस चार, तो ए टू आ गया माइनस चार। अब देखिए विकल्प सी और विकल्प डी में दूसरा पद माइनस चार है दोनों में, तो अभी भी हम उत्तर तक नहीं आए हैं, पर यह तो पता चल गया विकल्प ए और विकल्प बी नहीं होगा। अब तीसरा पद निकाल लेते हैं, तीसरा पद क्या होगा, ए थ्री बराबर A two plus D, A two plus सर्वांतर, ए टू निकाल चुके हम माइनस चार, तो ए थ्री बराबर ए टू, ए टू है माइनस चार प्लस डी, डी कितना है माइनस दो, तो माइनस दो लिख दिया, तो ए थ्री बराबर आ जाएगा हमारा माइनस चार और प्लस माइनस हो जाएगा माइनस तो, और ये दो है तो दो हो गया, माइनस चार माइनस दो हो जाएगा हमारा माइनस छः, तो ए थ्री आ गया माइनस छः। अब विकल्प सी में जो है तीसरा पद माइनस छः है, जबकि विकल्प डी में तीसरा पद माइनस आठ है, तो उत्तर तो हमारा आ गया विकल्प सी। फिर भी हम चौथा पद निकाल के आपको दिखा देते हैं, पर अगर आपके पास समय नहीं है एग्जाम में तो आप सीधे विकल्प सी लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे। अब चौथा पद क्या होगा, विकल्प A three plus D, A three हम निकाल चुके हैं, डी हमें दिया गया है, तो ए फोर होगा चौथा पद बराबर ए थ्री है माइनस छः प्लस डी है माइनस दो, तो माइनस दो लिख दिया, तो ए फोर चौथा पद आ जाएगा हमारा माइनस छः प्लस माइनस माइनस हो जाएगा माइनस दो, माइनस छः माइनस दो होता है माइनस आठ, तो ए फोर आ गया माइनस आठ। यही विकल्प सी में दे रखा है चौथा पद, तो हमारे क्या आ गए पद माइनस दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ, जो कि विकल्प सी है।
तो विकल्प सी में हमें दे रखा है माइनस दो, माइनस चार, माइनस छः, माइनस आठ। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प सी। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प सी, माइनस दो, माइनस चार, माइनस छः, माइनस आठ। उम्मीद करते हैं बच्चों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख के हमसे पूछ सकते हैं, आपको आपके कमेंट का रिप्लाई अवश्य मिलेगा। बच्चों, अगर आपने अभी तक हमारे Hindi Madhyam की Pathshala यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा, जब भी हमारे चैनल पर कोई भी नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और जब भी आप यूट्यूब पर वीडियोस को सर्च करेंगे तो हमारे चैनल के वीडियोस आपको ऊपर नज़र आने लगेंगे। बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ हमारे वीडियो को शेयर कीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पे और सभी जगह, जिससे Hindi medium के छात्रों का अधिक से अधिक लाभ हो सके। बच्चों, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। और बच्चों, अध्याय एक के सभी वीडियोस को देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कीजिए। आई बटन पर क्लिक करने से आपको अध्याय एक के सभी वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। धन्यवाद बच्चों।